Hello everyone, सो कैसे आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। सो देखो, लास्ट लेक्चर में हमने बात किया था अपने टोटली एमसीक्यूज़ के बारे में, जो कि ईच चैप्टर से मैंने आपको दिया था हिस्ट्री का। हर एक चैप्टर वाइज हमने एमसीक्यू सॉल्व किए थे जो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए, जहाँ से आपके क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं बेसिकली। और आज के लेक्चर में हम लोग बात कर रहे हैं अपने SAQ के बारे में, यानी कि जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होता है, इसमें वन मार्क्स का क्वेश्चन भी इंक्लूडेड एंड टू मार्क्स का क्वेश्चन भी इंक्लूडेड है हमारा। और ये क्वेश्चन विद आंसर हम लोग यहाँ पर अभी डिस्कस करेंगे, ये भी हमारे पास चैप्टर वाइज है। तो चलिए बिना किसी के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है आमिर, आप सभी का स्वागत है हमारे प्यारे से चैनल MODERN PADHAI पर। तो सबसे पहला चैप्टर हमारे पास जो है, वहाँ से हमारे पास पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, हु वाज ललन फ़कीर। यहाँ से देखो सेकेंड चैप्टर से क्वेश्चन स्टार्ट है, फर्स्ट चैप्टर से यहाँ पर अभी नहीं है, ठीक है। Who was Lalan Fakir? Lalan Fakir कौन थे? तो Lalan Fakir was a humanist saint and one of the best Baul song writers. उसके बाद who was writer of the history of Bengal. History of Bengal एक बुक है, इनके राइटर कौन थे? तो इनके राइटर थे जे एन सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, what was the name of Swami Vivekananda theological doctrine. उनका थियोलॉजिकल डॉक्ट्राइन का नाम था new Vedanta. Then next question हमारे पास है यहाँ पर, who established the Prarthana Samaj. Prarthana Samaj की बुनियाद किसने डाली थी? प्रार्थना समाज, ये यहाँ पर एक्स्ट्रा कुछ लिखा गया, इसको हटा दो। इनका नाम था आत्मा आत्मा राम पांडुरंग, उन्होंने इस्टेब्लिश किया था। सब वन मार्क्स है, वन मार्क्स टू मार्क्स सब मिक्स्ड है यहाँ पर। Where was the Prarthana Samaj established, कहाँ एस्टेब्लिश किया गया था? Maharashtra. Who was Vijay Krishna Goswami? Vijay Krishna Goswami कौन थे? So he was a famous Brahmo reformer, famous Brahmo reformer थे आपके। Okay, when was the Brahmo Samaj established? Brahmo Samaj कब एस्टेब्लिश्ड हुआ? 1830 AD। Eight number question, who was leader of the widow remarriage movement? Leader remarriage movement का जो लीडर थे वो सिंपल आपको पता है पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when was the widow remarriage act introduce? कब इंट्रोड्यूस हुआ? 1856 एडी में। Who introduce introduce the widow remarriage act, किसने इंट्रोड्यूस किया? लॉर्ड डलहौजी ने। Who abolished the practice of sati, ये आपको पता है लॉर्ड विलियम बेंटिक नहीं किया था। और इसमें मेहनत किसका था? राजा राम मोहन रॉय और, और भी बहुत सारे हमारे दीगर लोग थे, उन्होंने यहाँ पर काम किया था। Then next, when was the practice of sati abolished abolished by law? Law के थ्रू कब उसको ख़त्म किया? 1829 में ख़त्म कर दिया गया। Okay, then next, who started a movement against the practice of sati? ना पहले बताया मैंने आपको Raja Ram Mohan Roy. Who is known as first modern man of India? So Raja Ram Mohan Roy को ही हम लोग first modern man of India बोलते हैं। Who was the leader of Young Bengal movement? Young Bengal movement के जो लीडर थे वो थे हमारे हेनरी लुइस विवियन डिरोजियो, जिसको शॉर्ट में हम लोग बोलते थे हेनरी डेरोजियो। ओके, ये इग्नोर मारो, ये गलती से यहाँ मार्क वन लिखाया गया। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है, who we are known as Young Bengals? तो डेरोजियो के जो फॉलोअर्स उनको बोला जाता है, the followers of Derozio Derozio we are known as the Young Bengals.
What are the aims of the Young Bengal movement? क्या क्या एम्स था? तो पहला एम तो ये था to remove social evils and customs, दूसरा to raise voice against caste discrimination, भेदभाव खत्म करना है और भाई मेल मिलाप बढ़ाना है समाज में। नेम टू फॉलोअर्स है डेरोजियो। डेरोजियो को दो फॉलोअर्स, एक तो कृष्ण मोहन बंदोपाध्याय, दूसरे थे परिचंद मित्र। उसके बाद क्वेश्चन है हमारे पास, who established the academic association? Academic association हमारे बनाने वाले थे, उनका नाम था हेनरी लुइस विवियन डेरोजियो। अब यहाँ से वो क्वेश्चन नंबर वन स्टार्ट हो रहा है फिर से, मतलब चैप्टर आपका चेंज हो गया है, यहाँ से अब आपका स्टार्ट हो रहा है chapter number third. Okay, so when was Indigo rebellion start? Indigo rebellion कब स्टार्ट हुआ था ये देखना है आपको। इंडिगो रिबेलियन स्टार्ट हुआ था 1859 से लेकर 1860 एडी में। What was the Dadan system? Dadan system एक पता आपको एक टैक्स सिस्टम था जो किसानों के ऊपर लादा गया था। सो ये क्या था? The indigo planters use to give money in advance to the peasant to cultivate indigo. This system was known as the Dadan. Okay, hope clear. Who was the author of Neel Bidroh O Bengali? इसके राइटर कौन थे? इसके राइटर थे आपके Pramod Ranjan Sen Gupta. Who was first inspector general of forest India? वो थे Dietrich Brandis. Then question number five है आपका, who were the leaders of the Chaur rebellion? Chaur rebellion के लीडर्स कौन थे? तो बहुत सारे लीडर्स थे यहाँ पे, जगन्नाथ सिंह थे, दुर्जन सिंह थे, माधव सिंह थे, ये तीन थे आपके उनके leader. Who were the Dacoits? Dacoits ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The outsiders, money lenders and Mahajans were called dacoits by the were called dacoits by the Santhals. Next question है, what is Kherwari Hul? Kherwari Hul क्या है? तो the Santhal rebellion was also known as the Kherwari Hul, ये संथाल रिबेलियन का ही दूसरा नाम है आपके लिए। Who were the leaders of Santhal rebellion? तो सिद्धू एंड कान्हू उनके लीडर थे simply. What is mean by what is mean by Ulgulan? तो अलगुलून ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी मार्क डाउन कीजिए। और then ये हो गया आपका the Santhal word Ulgulan means turmoil condition, यानी कि अच्छा कंडीशन नहीं है उसमें। What is the meaning of Faraji? The person who bear the order of Allah is known as the Faraji. जो भी जो अल्लाह का ऑर्डर वहाँ पे मान रहा है, आपको उसको लेकर के चल रहा है, उसको फराजी कहा गया। Who was the Tarikh Mohammadiya? So simple, the Wahhabi movement led by Titu Mir in Bengal was known as Tarikh Mohammad. Tarikh Mohammad उसको नाम दिया गया था जो मूवमेंट उन्होंने चलाया था। What is Teen Kanthiya system? Teen Kanthiya system क्या है? The peasants of Champaran were forced to cultivate indigo on three और बाई ट्वेंटी पोर्शन ऑफ the, मतलब उनकी ज़मीन के तीन बटा बीसवां हिस्सा पर उनको बोला गया अब भाई नील की खेती कीजिए। इसी सिस्टम को वहाँ पर बोला जाता है, this was known as the Teen Kanthan system.
What was the Kunti Kathi system? Kunti Kathi system क्या है? So the Munda tribes maintained the practice of joint holding of land. This practice, यहाँ पे जॉइंट होल्डिंग रखते थे एक साथ में मुंडा ट्राइब्स लोग, तो इसी प्रैक्टिस को हम लोग बोलते हैं Kunti Kathi system. When did Rangpur peasant revolt start? 1783 में। When was Chota Nagpur tenancy act pass? ये 1908 में हुआ था। When did Sanyasi Fakir movement कब स्टार्ट हुआ? 1763 एडी में। Then next question, who were leaders of the Sanyasi and Fakir movement? Sanyasi और फकीर मूवमेंट के जो लीडर थे वो मजनू शाह और भाबानी पाठक थे। What is the meaning of Faraji? ये मैंने ऊपर ही बता दिया आपको, क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। What is the meaning of Wahhabi? So meaning of Wahhabi is regeneration, मतलब वापस से किसी चीज़ को क्रिएट करना। What is तारीख मोहम्मदिया? तारीख मोहम्मदिया ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ से हमारा चैप्टर होता है चेंज, यहाँ से अब स्टार्ट होगा हमारा chapter number fourth. Chapter fourth में पहला question, who was the founder of the Indian National Congress? So ये थे एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। देखो इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो स्टैब्लिशमेंट जो फाउंडर थे उसमें तीन फाउंडर है, एक ये नाम है एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, एक दादा भाई नौरोजी और एक एडविच करके एक नाम है यहाँ पर। सो ये एक नाम लिखने से भी आपका हो जाएगा। Then उसके बाद कब हुआ था? 1885 एडी में। Then next question, who presided over the first session of Indian National Congress? सबसे पहले नेशन सेशन किसने अटेंड करवाया था आपका? उमेश चंद्र बंदोपाध्याय ने। वेयर वाज पहला सेशन हुआ कहाँ पे था? वो हुआ था आपका Gokul Das Tejpal Sanskrit college of Bombay. Bombay के गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सारे के सारे। Who was the first viceroy of India? पहला वाइसरॉय ऑफ इंडिया कौन है? वो है Lord Canning. Who was the first martyr of the sepoy mutiny? Mangal Pandey. Who termed the great revolt as the Indian war of independence? Great revolt वही 1857 रिवॉल्ट, उसको किसने कहा था? तो उसको विनायक दामोदर सावरकर ने कहा था Indian war of independence. Who was the author of Discovery of India? Discovery of India Pandit Jawaharlal Nehru. When was the Queen's Proclamation declared? 1858 AD. Who was known as the Rashtraguru? तो वो सुरेंद्रनाथ बनर्जी को राष्ट्रगुरु कहते हैं। Then next हमारे पास है name two pointers of the Bengal Renaissance period. Painters का बारे में बताना, तो एक तो अबिंद्रनाथ ठाकुर आपके हैं, अबिंद्रनाथ टैगोर, इनके से नाम अबिंद्रनाथ ठाकुर ही बोल सकते हो आप इसको, इनको सॉरी नंदलाल बासु दूसरा हो गया। Then यहाँ पर who was painter of Bharat Mata? Bharat Mata जो की जो पेंटिंग है उनको बनाने वाले भी अबिंद्रनाथ टैगोर ही थे। Then who was the first Indian cartoonist? Gaganendranath Tagore. ठीक है, गगनेंद्रनाथ टैगोर या फिर ठाकुर, गगनेंद्रनाथ, ऐसे टैगोर पढ़ो, ठाकुर यहाँ पे ठीक नहीं लग रहा मुझे, टैगोर।
ठीक है, क्योंकि वो शायद ठाकुर मुझे कहीं दिखा हुआ मिला हुआ तो मैंने लिख दिया, बट शुरू से मैंने टैगोर पढ़ा है तो वही दिमाग में मेरा बार बार काउंट हो, तो Gaganendra Nath Tagore. Next, who wrote Vande Mataram song? तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। अब यहाँ से फिर चैप्टर हमारा बदल गया, अब यहाँ से हम लोग आएंगे चैप्टर नंबर फिफ्थ में। Who was known as the Gandhi Buri? So Matangini Hazra को गांधी बुरी के नाम से जाना जाता है। फ्रंटियर गांधी किसको कहते हैं? खान अब्दुल गफ्फार खान को फ्रंटियर गांधी कहते हैं। Next, when did the Meerut conspiracy case start? वो 1929 में स्टार्ट हुआ था। Who introduce the theory of radical humanism? Radical humanism का थ्योरी किसने दिया था? ये सिंपली आपका मानवेंद्र नाथ रॉय ने दिया था। Then मुस्लिम लीग कब इस्टेब्लिश्ड हुआ था? 1906 एडी में। उसके बाद when was the Telangana revolt started? 1946। ये बहुत लेस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में नहीं भी आ सकता है, वो नहीं आने के चांसेस ज़्यादा है। Why is Buri Ma is famous? So Buri Ma was a legendary leader of the Tebhaga movement of Dev at Deviganj of Jalpaiguri. Okay, what is Tebhaga movement? Tebhaga movement क्या है? देखो तिभाका मूवमेंट क्या होता है, ये भी किसानों की बगावत थी। The peasant of Dinajpur, Rangpur, Khulna और खुलना और क्या यहाँ पे Thakur Gaon started a movement to get two by three of the produce and also asked for rights on the lands. जो भी वो पैदा कर रहे थे भाई उसका 2/3 हिस्सा लेने के लिए, और जो भी उनके और उनकी जो ज़मीनें हैं उसमें बाकी हक वापस करने के लिए उन्होंने जो रिवॉल्ट स्टार्ट की थी वही हमारा तिभाका मूवमेंट है। Who was the founder of Muslim League? Muslim League की जो फाउंडर है simple Nawab Salimullah. Who was Baba Ramchandra? Baba Ramchandra कौन है? Baba Ramchandra organised peasants of rebelry Sultanpur to revolt against the local और local zamindars. Okay, what is Teen Kathiya system? Already हमने ऊपर बात कर लिया इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। When was Bardoli Satyagraha started? तो Bardoli Satyagraha 1928। Who was the leader of Bardoli Satyagraha? M K Gandhi. उनका पूरा नाम आप नीचे कमेंट करके बताइए। Who declared the communal award? Communal award किसने डिक्लेयर किया था? रैमसे मैकडोनल्ड ने। When was the communal award declared? 1932 AD. Who founded the Krishak Praja Party? So Fazlul Haq ने। Who establish the Bihar Kisan Sabha? Bihar, Bihar Kisan Sabha को स्वामी सहजानंद सरस्वती जी ने इस्टेब्लिश किया था आपका। Simply the name two socialist leaders of the Congress. दो सोशलिस्ट लीडर्स के नाम बताने, ऐसे तो बहुत सारे लीडर्स हैं कांग्रेस में आपके। तो एक हो गया जयप्रकाश नारायण, दूसरा हो गया यहाँ पर Ram Manohar Lohia. Who were other, who were other than Gandhi the prominent leaders of Bardoli Satyagraha? Gandhi ji को छोड़कर उनके अलावा और कौन थे प्रोमिनेंट इंपॉर्टेंट फिगर्स? तो यहाँ पे थे इंदुलाल याग्निक, सरदार वल्लभ भाई पटेल। Then chapter फिर से चेंज हो गया, न्यू चैप्टर यहाँ पर between whom the Poona pact was signed. अब ये मैंने अपने एमसीक्यू वाला क्वेश्चन में वहाँ पर तो गांधी जी एंड डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के दौरान बीच में कराया गया था सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बाद।
Who was the chairman of the drafting committee of the constitution? Doctor Bhimrao Ambedkar ही हमारे चेयरमैन ड्राफ्टिंग कमेटी के है नहीं, सॉरी थे। Who was author of the Gulamgiri? Gulamgiri का ऑथर कौन? तो Jyoti Roy Phule. Who was Shri Narayan Guru? Shri Narayan Guru, Shri Narayan Guru was a famous एक सोशल रिफॉर्मर थे जिन्होंने प्रोटेस्ट किया था against discrimination of Ezhava people of Kerala. Social discrimination क्या था? केरला में एक खास तरह का लोग रहते थे इजारा, उनके साथ भेदभाव हो रहा था भाई, डिस्क्रिमिनेशन हो रही थी कास्ट के बेसिस पर, तो रंग रूप के बेसिस पर। तो उन्होंने बोला चलो थोड़ा सा बताया जाए तरीका ज़िंदगी जीने का। Name two women leaders of the anti participation movement. बहुत कोई है यहाँ पर, मैंने कुछ लिखा है, लीलावती लिख सकते हैं आप, मित-, लीलावती मित्रा और या फिर कुमुदिनी देवी, दो मैंने मेंशन कर दिया simply. Name two prominent women leader of the quit India, quit India movement. Aruna Asaf Ali, Aruna होगा, अरुणा आसिफ अली और Sucheta Kripalani. Name two prominent women leaders of the civil disobedience movement, सारे आप पढ़ लेना, वन बाय वन लिखा गया, बहुत इंपॉर्टेंट। Who was Bina Das? Bina Das नाम आप छोड़ ही नहीं सकते इस चैप्टर में। Bina Das was an extremist who tried to kill Mr. Stanley Jackson, then Lieutenant Governor of Bengal. Okay, who was the commander of the Rani Jhansi Brigade of INA? So Captain Lakshmi Swaminathan. Captain Lakshmi Swaminathan जो है उनकी आपकी लीडर थी, Captain Lakshmi Swaminathan. What was the aim of Deepali Sangha? Deepali Sangha का एम क्या था? वन मिनट, यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है मुझे। यहाँ पर ये क्वेश्चन है दीपाली संघा का क्या एम था, ये मैंने ऑलरेडी बताया है आपको। और इवन यहाँ पे इसका अब आंसर आप मुझे कमेंट करना, क्योंकि मैंने ऐसा ऑलरेडी अपने लेक्चर्स में कराया है सारी चीज़ों को। सो यहाँ पे कुछ थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। नाइन टेंथ के बाद डायरेक्ट फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन है, इलेवन ट्वेल्व थर्टीन नीचे पर है। Okay okay then see who lead the European club raid. ये तो प्रीतिलता वाडेदार नहीं किया था, इस पर तो पर्टिकुलर मेरा एक सेपरेट लेक्चर है, जाके अगर देखना चाहते हो इन डिटेल जानना है किससे कहानियों के बारे में तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके चेकआउट कर लो। Who founded the Indian Republican Army? Surya Sen ने बनाया था इंडियन रिपब्लिकन आर्मी। प्रीति वाडेदार वा-, प्रीति लता वाडेदार जो है उन्हें जाके मिली थी। Who was properly known as Masterda? Masterda के नाम से सूर्या सेन को ही जाना जाता था। To instil nationalism and to inspire women to join freedom movement. ये देखो, ये यहाँ पर जो आंसर लिखा गया है ये क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर यहाँ पर है आपका दीपाली संघा का जो आपका ये टारगेट पूछा जा रहा था। So was founder of Deepali Sangha? Leena, Leela Nag जो है वो दीपाली संघा के फाउंडर थी। Indian National Army Netaji Subhash Chandra Bose. Why was Carlier circular enacted? अब यहाँ पे पीडीएफ खत्म हो जाता है, ये फिर सेकंड पीडीएफ में मैं भी दिखाता हूँ इसका आंसर।
देखो उसका सिंपल यहाँ पर आंसर है, Calier circular was enacted to restrict the students from joining anti participation movements. क्योंकि स्टूडेंट्स भी वहाँ पर पार्टिसिपेट करने लग रहे थे उस टाइम पर, स्टूडेंट ने भी अपना एक इम्पॉर्टेंट रोल अदा किया है सारे तरह के मूवमेंट्स में जो भी हो रहे थे उस वक्त हमारे आज़ादी के टाइम पर। सो इनको रोकने के लिए कैलियर सर्कुलर एक्ट को इनैक्ट किया गया था। ओके, और next question, when did Gandhi start the Dandi March? तो twelfth March 1930। When was the Yugantar party establish? 1906 में हुआ था। Who was founder of Yugantar party? Yugantar party, Yugantar party का फाउंडर कौन था? तो भाई Birendra Ghosh, Bhupendra Nath Datta. Then I think ये हमारा लास्ट चैप्टर होने वाला है। Who was author of autobiography of an unknown India? तो नीरोद चंद्र चौधरी ने ये एक बुक लिखी थी अननोन इंडिया। इसके बाद who was the author of my days with Gandhi? तो एन के बोस ने यहाँ पर लिखा था ये book. Between whom was the Delhi pact sign? Delhi pact किसके बीच में साइन हुआ था? तो दिल्ली पैक्ट हमारा साइन हुआ था prime minister of India Jawaharlal Nehru and the prime minister of Pakistan Liaquat Ali Khan sign the Delhi pact. तो दिल्ली पैक्ट किनके बीच में साइन हुआ था? हमारे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर अली खान के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the author of Kolkata Noakhali Bihar? So ये आपका सिंपल आंसर है, Bibhuti Bhushan Mukhopadhyay. Who was the chairman of the linguistic commission? S K Dhar. When was the Andhra state, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत पूछता है ये। आंध्रा स्टेट का फॉर्म हुआ तो 1957 में फॉर्म हुआ था। Who began fasting unto death for the formation of Andhra Pradesh? तो इसमें इन्होंने बहुत मेहनत किया था, श्रीरामुलु ने, की मेहनत की वजह करी ये काम हो पाया, अलग से स्टेट बन पाया था Andhra Pradesh. How many languages are recognised by the constitution of India? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जरिए कितना लैंग्वेज रिकॉग्नाइज्ड किया गया था? सो 22, ये अभी का बात नहीं हो रही, ये किया गया था। What is the state language of India? State language क्या है इंडिया की? वो तो Hindi है। When was Gandhi ji killed? Gandhi ji को कब मारा गया? 1948 एडी, इसको ध्यान मत दो। ओके, सो यहाँ से ख़त्म हो गया। अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट लेक्चर एक लाएंगे जहाँ पर हम लोग आपको 4 मार्क्स का कुछ क्वेश्चन हम आपको सजेस्ट कर देंगे हिस्ट्री से, एंड then long questions भी कुछ हम लोग यहाँ पर सजेस्ट कर देंगे, यानी कि 8 मार्क्स का, जिससे हमारा जो हिस्ट्री वाला जो काम है वो हमारा हो जाएगा ख़त्म। I hope कि ये लेक्चर आपको समझ में आया और अच्छे से सब पता, अच्छे से सारी चीज़ें आप अंडरस्टैंड कर पाए हो। कहीं पे भी कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट कीजिए, अपनी किसी भी क्यूरीज की या कोई भी सजेशन आप नीचे कमेंट कर सकते हैं आने वाली वीडियोस के लिए। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लीजिए, चैनल पे न्यू विजिट कर रहे हैं चैनल सब्सक्राइब जरूर करके जरूर रख लीजिए, क्योंकि इस तरह के कंटेंट आपको सालों भर यहाँ पे मिलते रहेंगे हमारे चैनल पे। एंड then छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे, वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए, बस अपने एटलीस्ट एक फ्रेंड से आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए। अगर आप शेयर कर देते हैं तो मैं समझूंगा भाई मैंने जो मेहनत की इस वीडियो को बनाने के लिए वो कहीं ना कहीं कामयाब हो गई।
ओके, सो आप पढ़ाई करते रहे, हम लोग बहुत जल्द मिलेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में जहाँ पर हम लोग कुछ और टॉपिक को डिस्कस कर रहे होंगे। तब तक take care, till then good bye.